Hello everyone, myself Vinay Singh. आज बच्चों बायोमोलिक्यूल का हमारे पास लेक्चर नंबर सेकेंड है, जिसमें हम लोग जानेंगे preparation of glucose and fructose के बारे में। और आज के लेक्चर में हम लोग ये सीखने का प्रयास करेंगे कि glucose बेटा एल्डिहाइडिक ग्रुप है और छह कार्बन की चेन है और इसमें पॉलीहाइड्रोक्सी चेन मौजूद है। तो आज का भी लेक्चर क्या ना कि बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से दो मार्क्स आपको दे के जाएगा, क्योंकि आज के भी लेक्चर में हमारे glucose में कुछ रिएक्शंस दिए गए हैं और वो बोर्ड में डायरेक्ट को रिएक्शन पूछा जाता है। तो without waste your time let's start the preparation of glucose. Okay बेटा, हमारे सिलेबस में प्रिपरेशन ऑफ glucose दो माध्यम से दिया गया है। एक हमारे पास सुक्रोज के माध्यम से दिया गया है, जिसका chemical formula C twelve H twenty two O eleven होता है। इससे पहले हम लोग इसको पढ़ चुके हैं। तो स्पेशली क्या है ना कि ये आप हाइड्रोलाइसिस कर दो इसको, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह का हाइड्रोलाइसिस कर दो एसिडिक मीडियम में। तो जरा देखते हैं कैसे इसका प्रिपरेशन से बनेगा समझो। तो सी ट्वेल्व है और बेटा ये एच ट्वेंटी टू एच बाईस ओ ग्यारह है। ओके, तो आप इस पर यहाँ पे प्लस कर दो, हाइड्रोलाइसिस एच टू ओ है, इसके मीडियम में एच प्लस है समझो। हम यहाँ पर अल्कोहल का भी बच्चे प्रेजेंस लेते हैं। ओके, तो अब जरा देखो ये सी ट्वेल्व है, H twenty two O eleven है, डन। अब देखो इसमें क्या करोगे, ये glucose में टूटता है, तो glucose का फॉर्मूला सी सिक्स है, एच एच ट्वेल्व और बेटा ये क्या आएगा, ओ सिक्स आएगा। ठीक है, ये भी फॉर्मूला आएगा, सी सिक्स आएगा, एच ट्वेल्व आएगा और ओ सिक्स आएगा। तो इसमें एक glucose में डिकम्पोज होगा और दूसरा बच्चे इसमें फ्रुक्टोज में टूटता है। ओके, तो इससे हम सुक्रोज से glucose भी बना सकते हैं और फ्रुक्टोज भी बना सकते हैं। बाद में इसको क्रिस्टलाइजेशन मेथड से, डिस्टिलेशन मेथड से इसको सेपरेट आउट कर लिया जाएगा। तो मेनली क्या ना देखो इसको कैसे बैलेंसिंग देखोगे यहाँ पर। तो बच्चे यहाँ पर देखो छः छः कितना हो गया, बारह हो गया। अब देखो बारह बारह बच्चा कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। अब चौबीस में स्पेशली क्या करोगे, एक पानी को निकाल देना है, तो ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा समझो। तो अगर ऐसे जोड़ोगे तो सी ट्वेल्व आ गया, एच समझो चौबीस हो गया और ओ कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। इससे क्या करोगे, एक पानी निकाल दो समझो। जब एक पानी निकालोगे तो हमारे पास यही बनेगा। या हम ये कह सकते हैं कि glucose फ्रुक्टोज को जोड़ दो, glucose और फ्रुक्टोज को जोड़ करके एक वाटर निकाल दोगे तो फॉर्मूला किसका आ जाएगा, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह आ जाएगा। समझ गए मेरी बात को? तो ये रिएक्शन कैसे हुआ, hydrolysis of sucrose in the presence of acidic medium, in the presence of acidic medium. तो हमें glucose बनता है और फ्रुक्टोज बनता है, बाद में इसको सेपरेट आउट कर लिया जाएगा। ओके, तो बस हमें प्रिपरेशन में इतना ही जाना है, ज़्यादा इसमें कॉमर्शियल मेथड हमारे बुक्स में नहीं दिया गया है, तो डायरेक्ट ये प्रिपरेशन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, केवल इसका बस कंटेंट जानते चलो कि सुक्रोज से कैसे बनता है। तो on the hydrolysis of sucrose किसके मीडियम में, एसिडिक मीडियम में। डन हो गया। अब अगला देखो glucose बनाने का एक और मेथड होता है, फ्रॉम स्टार्च होता है बच्चे। क्या है समझो हमारे पास, फ्रॉम स्टार्च।
स्टार्च का हम लोग जनरल फॉर्मूला लिखते हैं, ये होता है सी सिक्स एच टेन और ये ओ फाइव होता है, और इसमें ये एन सबस्क्रिप्ट के फॉर्म लग जाएगा। जब इस पर पानी जोड़ोगे तो glucose में तब्दील हो जाएगा। जरा देखो इसमें कैसे होगा, सी सिक्स हो गया, एच टेन हो गया और ये बच्चे ओ फाइव हो गया। क्लियर हो गया? तो सी सिक्स है, एच टेन है, ओ फाइव है। इसमें एक पानी जोड़ो जरा अच्छे से, एक पानी को अगर जोड़ोगे तो तुम्हारे पास देखो कुछ ऐसे आएगा। अब देखो ये दो हाइड्रोजन बेटा किसमें जुड़ जाएगा, दस में, तो कितना हो जाएगा, C six H twelve O six हो जाएगा। तो दिस इज द glucose. ठीक है, तो glucose बेटा इसे बना सकते हो। तो दो हमारे सिलेबस में है, एक किससे बना सकते हो, एक सुक्रोज से और दूसरा स्टार्च से। तो स्टार्च का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच टेन है और ये इस पर एन लगा दो, क्योंकि स्टार्च जो होते हैं ये लार्ज नंबर ऑफ glucose देते हैं। क्योंकि इससे पहले हम लोगों ने क्लास में क्या सीखा था, जब स्टार्च हो गया पॉलीसेकेराइड का टाइप है, जब इसको हाइड्रोलाइसिस करोगे तो लार्ज नंबर ऑफ क्या देता है, मोनोसैकेराइड देता है। ठीक है, तो हमें इसमें केवल एक मॉलिक्यूल से मतलब है इसका। क्लियर हो गया? तो अब जरा देखो कि तुम्हारे पास बच्चे glucose आ गया सामने, तो glucose का मेनली फॉर्मूला सी सिक्स है, एच ट्वेल्व है और क्या है जी, ओ सिक्स है। क्लियर हो गया? अब इस फॉर्मूले में देखो क्या है ना कि छह कार्बन है। अब हम लोगों ने इसका स्ट्रक्चर भी देखा था, जैसे हमारे पास बेटा स्ट्रक्चर कुछ ऐसे आता है, सी एच ओ है और ये एच आता है, ओ एच आता है। फिर क्या आएगा जी, ये ओ एच आप लेफ्ट साइड में लिखते हो, ये एच लिखते हो, फिर क्या लिखते हो, एच लिखते हो, ओ एच लिखते हो, फिर क्या बेटा लिखते हो, एच लिखते हो, फिर ओ एच लिखते हो, फिर C H two O H लिखते हो। तो देखो इसमें क्या गेस कर सकते हो कि कार्बन कितना है जी, छः है, हाइड्रोक्सी भी है, ठीक है ना। अब इसमें देखो अल्कोहल कितने हैं, यानी कि आपके पास ये भी ओ एच है और ये भी ओ एच है। इसमें ये वाला जो ओ एच है बेटा एक डिग्री का अल्कोहल है, कितने डिग्री का है जी, एक डिग्री का है। तो हमें उस टाइम पे कैसे पता चलेगा कि इसमें एक डिग्री का अल्कोहल ही मौजूद है और दो डिग्री का अल्कोहल मौजूद है, या हमें कैसे पता चला कि इसमें सी एच ओ ग्रुप दिया गया है। तो हमारी केमिस्ट्री में क्या होता है ना कि चीजों को एविडेंस करने के लिए रिएक्शन क्या है ना, रिएक्शन कंक्लूजन निकालेगा। तो हम इसको किससे सीखेंगे, on the basis of reaction, क्योंकि रिएक्शन की प्रॉपर्टी हमें पहले से मालूम होता है कि इसमें ये एल्डिहाइडिक ग्रुप रिएक्शन देते हैं या अल्कोहलिक ग्रुप रिएक्शन देते हैं। तो क्या इसमें सीखेंगे हम लोग अब आगे चल करके स्ट्रक्चर में कि glucose में छह कार्बन ही क्यों हुआ। कोई आपको पहले लोअर क्लास में भी तो बता सकता था कि glucose में सात कार्बन क्यों नहीं हुआ, हाइड्रोक्सी क्यों हुआ, इसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप ही क्यों हुआ, ठीक है। तो अब इसमें क्या सीखोगे, अगर सी एच ओ है तो कैसे हुआ, अगर ओ एच है तो कैसे हुआ। यानी अब अगला इसमें हेडिंग डालोगे evidence of glucose molecule, okay, evidence of glucose molecule. तब तक आप इसका यहाँ पर नोट कर लो।
तो बच्चों इसमें नेक्स्ट हम लोग सीखने जा रहे हैं एविडेंस ऑफ glucose molecule. तो इसमें कहना कि हमारे सबसे पहले आएगा रिएक्शन विथ एच आई आएगा। तो ये पेपर में एक मार्क्स में दो मार्क्स में देखो कैसे क्वेश्चन पूछता है। तो क्या इसमें लिख डालोगे reaction with H I, H I बेटा बोले तो हाइड्रोजन आयोडाइड है समझो। और इसके बारे में लिख सकते हो it is a better reducing agent. ये क्या होता है, एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो इसका काम क्या होता है, most of the functional group को एल्केन में ले जाएगा। कहाँ ले जाएगा, ये सब फंक्शनल अगर लिख लोगे तो प्रोडक्ट याद करना इजी रहेगा बच्चे। कहाँ ले जाएगा ये, एल्केन में लेके जाएगा। यानी ये रिड्यूसिंग एजेंट कहाँ कन्वर्ट करेगा, एल्केन में। Most of the functional group को कहाँ ले जाएगा, एल्केन में ले जाएगा। अब जैसे देखो तुम्हारे पास सी एच ओ है, अब इस glucose को हम ऐसे भी लिख सकते हैं शॉर्ट में। glucose का रिप्रेजेंटेशन सी एच ओ हो गया और दो डिग्री के अल्कोहल कितने थे, चार थे, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कंपाइल करके। और सी एच टू ओ एच क्या है, एक डिग्री के अल्कोहल है। तो जब इन सबसे आपस में रिएक्शन पाया गया तो क्या हो गया, सी एच ओ कन्वर्ट हो गया सी एच थ्री में, और बेटा ये किसमें कन्वर्ट हो गया, सी एच टू में, और ये सारे के सारे कन्वर्ट हो गए चारों अल्कोहल सी एच टू में, और ये कन्वर्ट हो गया सी एच थ्री में। ठीक है, यहाँ तक जरा गिनो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया। बेटा इसका नाम क्या आएगा, एन हेक्सेन आएगा। एन का मतलब क्या होता है, नॉर्मल हेक्सेन शो करता है। आइसो लग जाएगा तो I S O, iso show करेगा सेकंड कार्बन को, न्यू शो करता है जस्ट सेकंड कार्बन पे दो दो मिथाइल ग्रुप लग जाए। क्लियर हो गया? तो बेटा जब एच आई का रिएक्शन कराते हो, किससे कराते हो, glucose पर जब एच आई का रिएक्शन कराया गया तो हमें क्या मिलता है, एन हेक्सेन मिलता है। तो हमें ये रिएक्शन बेटा क्या कंफर्म करेगा, इसमें जरा कंक्लूजन लिख लो। कंक्लूजन लिखो एक लाइन का, this reaction is suggest that, इसमें कंक्लूजन ऐड कर लो। ओके, तो इसमें कंक्लूजन कैसे लिखोगे, this reaction is suggest that, okay, this reaction is suggest that, this reaction is suggest that six carbon, six carbon chain atom present in glucose molecule, six carbon chain atom present in glucose molecule. यानी एच आई बेटा यहाँ क्या निष्कर्ष निकालता है कि glucose में छह कार्बन की चेन मौजूद है। ओके, तो यही सब रिएक्शन तुम्हें पता करेंगे कि अब आपको कोई भी बोलेगा कि कार्बन यानी glucose में सात कार्बन है तो गलत कर दोगे। glucose में कितना कार्बन है जी, छह कार्बन की चेन। कौन कंफर्म किया, एच आई की रिएक्शन कंफर्म किया। तो ये पेपर में डायरेक्ट आपको what happen से पूछ सकता है या ऑप्शन में पूछ सकता है कि glucose react with H I what happens. बेटा आंसर क्या आएगा, एन हेक्सेन आएगा। तो ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है समझो।
क्लियर हो गया? तो इस रिएक्शन से क्या एविडेंस मालूम चला मेरे को कि glucose में छह कार्बन की चेन मौजूद है। अब कोई बोलेगा सात कार्बन तो एक्सेप्ट नहीं करोगे। इससे पहले क्या था, कुछ भी आपको बोल दिया जाए एक्सेप्ट कर ले जाओगे, क्योंकि आपको उस समय उतना नॉलेज नहीं था। अब एच आई ने कंफर्म कर दिया glucose में छह कार्बन की चेन मौजूद है। अब बच्चे इसमें देखो glucose में सी एच ओ ग्रुप भी तो है ना, ये भी तो है ना। अब मेरे को एल्डिहाइडिक ग्रुप कंफर्म करना है, तो अब लिखोगे इसमें हेडिंग डाल करके reaction due to aldehydic group. अगला बच्चे क्या लिखोगे, reaction due to aldehydic group करके लिखोगे, ठीक है। तो इसमें आप लिख सकते हो reaction due to aldehydic group, okay, यानी एल्डिहाइड वाले की वजह से reaction due to aldehydic group, ठीक है। आओ जरा इसको देखते हैं, यानी इसमें अब वो रिएक्शन मेरे को कराना है जो एल्डिहाइड सिर्फ देगा। तो देखो एल्डिहाइड चैप्टर में मैंने आपको स्पेशली अगर रिकैप हो रहा होगा तो आप इसमें पहले एच सी एन के साथ कराते हैं। आओ जरा देखते हैं क्या क्या बनता है इसमें। तो आप बच्चे इसमें ये आपके पास सी एच ओ हो गया, ठीक है। इसमें स्ट्रक्चर को खोल दो इसको, तभी थोड़ा सा रिएक्शन को अटैक करा पाओगे। ये सी डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा, इसको तोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, एच को ऊपर भेज दो, बाकी अल्कोहल को एज it is लिख दो, तो ये हो जाएगा सी एच ओ एच का फोर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा बच्चे, C H two O H हो जाएगा। बताओ यहाँ तक क्लियर हो गया। नॉर्मल हमने glucose के स्ट्रक्चर को ऐसे खोल दिया है। अब इसमें क्या लिखोगे, इसमें तीन कैटेगरी में रिएक्शन किया जाएगा। तो पहले लिखोगे reaction due to aldehyde group में रिएक्शन विथ हाइड्रोजन साइनाइड। इसमें क्या लिखोगे, रिएक्शन विथ हाइड्रोजन साइनाइड। तो एच सी एन के साथ रिएक्शन हमें करना है, ठीक है, एच सी एन के साथ रिएक्शन करना है। देखो क्लियर हो गया, हाइड्रोजन साइनाइड के साथ हमें रिएक्शन करना है। अब देखो इसको कैसे तोड़ना है, तो देखो मेजोरिटी रिएक्शन में क्या ना पोलैरिटी से रिएक्शन टेक प्लेस होता है बच्चे। अब जरा देखो तो इसमें क्या होगा, हाइड्रोजन पे क्या चार्ज आएगा, प्लस आएगा। अगर इस बॉन्ड को तोड़ोगे तो हाइड्रोजन प्लस आएगा और रेस्ट पार्ट पे क्या आएगा, साइनाइड बच्चे माइनस आएगा। अब देखो इसमें दो डिफरेंट एटम आ गए ना, कार्बन और ऑक्सीजन, यहाँ डबल बॉन्ड भी है, तो मैक्सिमम चांसेस है कि यहीं पर रिएक्शन टेक प्लेस होगा। तो बेटा इसमें क्या आएगा, देखो इसको जब तोड़ोगे तो इसका जब क्लीवेज करोगे एक बॉन्ड को, तो इस पर माइनस आएगा और पीछे क्या छोड़ेगा, प्लस छोड़ेगा, जब एक बॉन्ड का क्लीवेज होता है तो। अब देखो अपोजिट का रिएक्शन करा दोगे तो कार्बन पे क्या जाएगा, कार्बन बेटा साइनाइड जाएगा, कार्बन पे क्या जाएगा जी, साइनाइड जाएगा, और ओ से क्या जुड़ेगा, एच जुड़ेगा, ओ से क्या जुड़ेगा, एच। तो जरा देखो कैसे जुड़ेगा, तो कुछ ऐसे जुड़ जाएगा, ये हो जाएगा बेटा सी एच हो गया, और ये आपके पास, चलो ये तुम्हारे पास ओ एच हो गया, ओके, और ये हो जाएगा तुम्हारे पास सी एन हो जाएगा, ठीक है, और बाकी वाले में C H O H as it is रहेगा, ठीक है, और आगे क्या रहेगा, C H two O H रहेगा। बोलो यहाँ तक क्लियर हो गया। इस सी एन को थोड़ा ऊपर भेज दो ताकि और अच्छा फील आए, ताकि इससे ओवरलैप ना कर जाए। ये साइनाइड है समझो, चाहे यहाँ लिखो चाहे ऊपर लिखो, कार्बन का चार बॉन्ड पूरा होना चाहिए, पहले भी चार था बाद में भी चार है समझो, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया।
ओके, अब देखो इसमें तुम्हारा इसका नाम जो आता है एल्डिहाइड चैप्टर में जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसका नाम साइनोहाइड्रिन आता है बच्चे। नाम क्या आता है जी? साइनोहाइड्रिन। नाम बड़े टेक्निकल हैं तो मैं नाम को ही लेकर के ज़्यादा वरीड होगो इसमें। तो चाहे इसका नाम आता है साइनोहाइड्रिन। नाम क्या लिखोगे इसमें? साइनोहाइड्रिन लिखा जाएगा। क्लियर हो गया? तो ये साइनोहाइड्रिन हो गया। इससे पहले क्या था? glucose था। तो क्या लिखोगे? Glucose cyanohydrin. क्या लिखोगे? Glucose cyanohydrin. बोलो यहाँ तक क्लियर हो गया बच्चे? ये हो गया glucose साइनोहाइड्रिन हो गया। डन। अब देखो मैं इसी में रिएक्शन क्या ना दूसरा करा देता हूं। ये रिएक्शन पहला था हाइड्रोजन साइनाइड के साथ, तो प्रोडक्ट क्या मिला? glucose साइनोहाइड्रिन बच्चे मिला। क्या मिला जी? glucose cyanohydrin मिला। अब देखो इसमें रिएक्शन करा सकते हो ब्रोमीन वाटर के साथ करा दो। अगला किससे कराओगे? देखो मैं यहीं पर करा देता हूँ। नेक्स्ट बेटा रिएक्शन इसमें क्या करा दोगे आप लोग? लिखना अलग से करना, मैं इसी में क्या ना चक्रम चक्राइज का कराऊंगा ताकि कहीं कंटेंट में सारा कुछ हो जाए। मैं यहीं पर लिखूंगा ब्रोमीन वाटर के साथ। आप क्या लिखोगे? रिएक्शन विथ ब्रोमीन वाटर। क्या लिखोगे? रिएक्शन विथ ब्रोमीन वाटर। तो मैं इसको यहीं पर शॉर्ट में निपटा दूंगा। ये ब्रोमीन हो गया और प्लस करके लिखोगे वाटर। देखो इसके बारे में जो फंक्शन है ये आपके पास एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाएगा, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, जरा इसका तुम्हें फील दिखाऊंगा। देखो ये रिएक्शन आपस में ऐसे होता है, ये बच्चे बी आर टू है और ये कहना है कि पानी है, समझो एच टू ओ होता है। मेरी बात समझ पाए? जब ये आपस में रिएक्ट होते हैं, जब ये आपस में रिएक्ट होते हैं तो ये आपके पास एच ओ बी आर मिलता है और प्लस क्या है ना, ये नेसेंट ऑक्सीजन को लिबरेट करता है। ठीक है, H O B R plus nascent oxygen liberate करता है और ये नेसेंट ऑक्सीजन जो है ना हाईली रिएक्टिव होता है। अब ये ऑक्सीडाइजिंग है तो क्या करेगा? एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर देगा। एक पैटर्न रट लो, अगर ऑक्सीडाइजिंग कहीं आएगा, अगर कहीं ऑक्सीडाइजिंग आएगा तो मोस्ट ऑफ द फंक्शनल वो कहाँ ले जाएगा? कार्बोक्सिलिक में ले जाएगा। तो जनरली देखो एल्डिहाइड को ले जाएगा। किसको ले जाएगा? एल्डिहाइड को। तो एल्डिहाइड में अगर यहां पर मैं OH लगा दूं, ये वाला वो कहाँ चला जाएगा? H के पास, तो ये कार्बोक्सिलिक में तब्दील हो जाएगा लाइक दिस। ये हो जाएगा सी एच ओ एच, इसका फोर हो जाएगा और यहाँ बेटा क्या हो जाएगा? C H two O H हो जाएगा। इसका नाम आएगा ग्लूकोनिक एसिड। इस प्रोडक्ट का नाम क्या आएगा? ग्लूकोनिक एसिड। बेटा इसका नाम क्या लिख लोगे? ग्लूकोनिक एसिड नाम लिखोगे। क्या नाम लिखोगे इसका? ग्लूकोनिक एसिड। बेटा पहले आप यहाँ तक नोट करो। बेटा इसमें तीसरा रिएक्शन आप हेडिंग डाल के लिखोगे, आप इसको यहीं पर मार्जिन कर लो। थर्ड रिएक्शन को आप इसमें मार्जिन कर लीजिए, रिएक्शन विथ हाइड्रोक्सिलमीन। आप इन तीनों को सेपरेट करिएगा और मैं इन तीनों को कहना कि एक वन शॉट में इसको लिख दूंगा इसे, ताकि आपको ऐसे फ्लो चार्ट में याद करना इजी रहेगा। रिएक्शन विथ बेटा क्या करोगे?
हाइड्रोक्सिल अमीन। हाइड्रोक्सिल अमीन का जो फॉर्मूला होता है ये आपके पास सपोज चलो इसको जो है आप एच ओ और ये क्या हो जाएगा एन एच टू, ऐसे लिख सकते हो। <clears throat> यानी N H two O H को क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल अमीन बोलते हैं। आप इसको अलग से नाम नोट कर लीजिए। एक बार एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर मैंने ये रिएक्शन करवाया था बेटा, ये इसका नाम क्या आ जाएगा जी, हाइड्रोक्सिल। क्या नाम आएगा, हाइड्रोक्सिल अमीन आएगा। ठीक है, कैसे पहचानोगे, देखो ओ एच को बोलते हैं हाइड्रोक्सिल, एन एच टू को क्या पढ़ोगे, अमीन पढ़ोगे, तो नाम क्या हो गया, हाइड्रोक्सिल अमीन हो गया। अब देखो ये सारे जो इसका फंडा है रिएक्शन पकड़ने का, अमोनिया और अमोनिया के जो लोग हैं समझो, इसमें समझो N H two O H आता है, N H two N H two आता है, या उसमें टू फोर डी एन पी करके आता है। टोटल इसमें सात मेंबर आते हैं। ये सातों मिलके क्या करते हैं बच्चे, केवल पानी निकालते हैं। इनका काम धाम कुछ नहीं था उस टाइम पे, सिर्फ क्या करते थे, पानी निकालते थे। अब देखो पानी बच्चे कैसे निकालोगे, इस वाले का एच टू पकड़ोगे और कार्बोनिल का क्या पकड़ोगे, ओ पकड़ोगे, तो इसका एच टू और कार्बोनिल का ओ मिला दोगे तो क्या निकल जाएगा, माइनस का एच टू ओ निकल जाएगा। समझ गए मेरी बात को। अब इसको उठा के चिपका दो यहाँ पे, तो कैसे चिपकाओगे, उधर देखो ये कार्बन था, ये एच था, तो सी एच हो गया। इधर से क्या बचेगा बच्चा, एन बचेगा, तो इसको क्या लिखोगे, डबल बॉन्ड के साथ, क्योंकि नाइट्रोजन तीन बॉन्ड बनाता है, ये हो जाएगा। बाकी स्पेक्टेटर है समझो, बाकी लोग क्या है, दर्शक गण है, इनका कोई रोल नहीं है यहाँ पर। ये अल्कोहल वाले रिएक्शन नहीं देंगे अभी, ठीक है, इनका भी बारी आएगा समझो। तो ये रिएक्शन में आपने क्या देखा, ये तीन रिएक्शन थे समझो। पहला था एच सी एन के साथ, तो क्या बना बेटा, glucose साइनोहाइड्रिन। दूसरा था ब्रोमीन वाटर के साथ, क्या बना जी, ग्लूकोनिक एसिड। थर्ड रिएक्शन है हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ, प्रोडक्ट बनेगा glucose oxime. Product क्या बनेगा इसमें, glucose oxime. Product बेटा इसमें बनता है glucose oxime. इसमें नाम थोड़े बड़े टिपिकल है, glucose oxime. Okay, glucose oxime बना इससे, यानी N H two O H का जब रिएक्शन कराया जाएगा एल्डिहाइड या कीटोन से, तो प्रोडक्ट नेम आता है ऑक्साइम। अगर एल्डिहाइड होगा तो एल्डिहाइड ऑक्साइम दिया जाएगा, अगर कीटोन होगा तो कीटोन ऑक्साइम दिया जाएगा। तो अभी हमारे में केवल एल्डिहाइड है, जब कीटोन से कराओगे तो कीटोन ऑक्साइम कहलाएगा, अगर फ्रुक्टोज से कराओगे तो फ्रुक्टोज ऑक्साइम कहलाएगा। नाम क्लियर हो गया अच्छे से। तो अब जरा इन तीनों रिएक्शन का कंक्लूजन क्या निकला, जरा इसमें रिएक्शन लिखिए, कंक्लूजन जरा अच्छे से लिखिए। These three above reaction, जरा इसका कंक्लूजन लिख ले अच्छे से। These three above reaction are suggest that, These three above reaction are suggest that these three above reaction, क्योंकि आप नीचे लिखेंगे तो अबव लाइन लिखेंगे, ठीक है, अगर बिलो होता तो नीचे वाला बिलो लाइन में जाता है। These three above reaction are suggest that one aldehydic group, CHO group, aldehydic group bracket में कर सकते हो, one CHO group that is aldehydic group is present in glucose molecule. यानी हमें इससे क्या कंक्लूजन निकला रिएक्शनों से कि सिर्फ और सिर्फ इसमें एक CHO group बेटा मौजूद है, ठीक है। One aldehydic group present in glucose molecule, one aldehydic group present in glucose molecule. देखो जब ये सब बेटा रिएक्शन हो गए तो कैसे मालूम चला, क्योंकि देखो इनके मोलर मास वगैरह सब पहले से कैलकुलेटेड होता है। जब ये समझो मालूम चला कि ये ग्लूकोनिक एसिड पाया गया तो इसमें कार्बोक्सिलिक आ गया बच्चे, तो कार्बोक्सिलिक का भी तो मोलर मास काउंट किया गया। तो जब इसमें प्रैक्टिकली देखा गया तो कार्बोक्सिलिक भी तो दिखा, और इसमें बाकी जो अल्कोहल है इनमें कोई चेंज नहीं आया। इधर जब देखा गया तो इसमें एन एच टू ओ एच वाला पोर्शन आता है, तो सबके मोलर मास पहले से कैलकुलेटेड होते हैं और उसके बिहाफ पर यह प्रेडिक्ट किया गया कि glucose में एल्डिहाइड ग्रुप भी मौजूद है। क्लियर हो गया। तो हम लोगों ने दो साक्ष्य को यानी दो प्रमाण को आइडेंटिफाई कर लिया glucose में। एक हमारा क्या निकला, छह कार्बन की चेन मौजूद है। दूसरा क्या पता चला कि इसमें सी एच ओ ग्रुप पता चला। अब बेटा इसमें क्या कंफर्मेशन करना है मेरे को, यानी कि अल्कोहल को कंफर्म करेंगे। अब अल्कोहल में एक डिग्री का भी अल्कोहल है और दो डिग्री का भी अल्कोहल दिया गया है। तो पहले आप इतना इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। तो बेटा इसमें रिएक्शन विद एसिटिक एनहाइड्राइड है, तो ये रिएक्शन हमें कंफर्म करेगा अल्कोहल को। क्या कंफर्म करेगा, अल्कोहल को। तो देखो थोड़ा सा मैं इसमें कुछ अलग से फील करके दिखा देता हूँ ये कैसे रिएक्शन टेक प्लेस करेगा, क्योंकि ये रिएक्शन थोड़ा समझना आसान नहीं है, बुक्स में थोड़ा टिपिकल करके दिया गया है। तो देखो एक इसमें हेडिंग आता है असाइलेशन ऑफ अल्कोहल करके आता है, जब हम लोग चैप्टर पढ़ते हैं अल्कोहल को बच्चे, तो जरा उसको मैं तुम्हें करके दिखा देता हूँ कैसे रिएक्शन को करना है। देखो ये मान लो कि सपोज हमारे पास बच्चे क्या है, अल्कोहल है, क्लियर हो गया। असाइलेशन में क्या लेते हैं, या तो एनहाइड्राइड ले सकते हो या तो एसिड क्लोराइड ले सकते हो। क्लियर हो गया अच्छे से। अब देखो मैं चाहता हूं कि आप इस वाले को पकड़ो क्योंकि बुक में यही करके दिया गया है। तो आप इसको जब फैलाओगे तो ये सी एच थ्री हो गया, ये सी डबल बॉन्ड ओ है, और ये बेटा सी डबल बॉन्ड ओ है, और ये क्या दिया गया जी, सी एच थ्री दिया गया है। क्लियर हो गया। तो अगर नॉर्मली जब सी एल होता है तो एच सी एल निकाल देते हैं, हम चीज़ों को चिपका देते हैं। इसमें देखो क्या ना कि ये तुम्हारे पास ये एच जब टूटेगा तो रेस्ट पार्ट क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। रेस्ट पार्ट बच्चे क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ पाए यहाँ तक। तो अब जरा देखो इसको, ये वाला पार्ट माइनस है, ये वाला पार्ट प्लस हो जाएगा जब टूटेगा तो समझो। अब देखो ये एच टूटेगा तो कहाँ जाएगा, ऑक्सीजन पे जाएगा, इस वाले पे जाएगा, और ये वाला जो पोर्शन है इस वाले पे अटैक करेगा।
इतना समझ पाए कुछ हद तक। अब देखो कैसे जोड़ना है समझो बेटा, इसमें जोड़ोगे तो ये आ जाएगा सी एच थ्री और ये ओ आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ। देखो इसका सी डबल बॉन्ड ओ इस ओ के साथ चिपकाना है, ऐसे चिपकाना है ताकि कार्बन की वैलेंसी संतुष्ट हो जाए। समझ गए मेरी बात को? फिर से समझो, देखो ये सी एच थ्री ओ था और ये C H three C O था। देखो सी एच थ्री ओ है और ये C O C H three था, ऐड हो गया अच्छे से। अब क्या करोगे, देखो ये रेस्ट पार्ट बच गया ना, O H C O C H three है, तो बाई प्रोडक्ट में क्या निकला इसमें बेटा, C H three C double bond O और ये क्या हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा। तो इसमें क्या बना, ये एसिटिक एसिड बना है। क्या बना जी इसमें, एसिटिक एसिड बना एज अ बाई प्रोडक्ट में। अब ये देखो छोटा एग्जाम्पल समझ गए तो बड़े एग्जाम्पल में जरा अप्लाई करते देखो। अब क्या करोगे, ये वाले में जो एच टूटेगा तो पहले किस पे अटैक करेगा, इस वाले पे अटैक करेगा। तो यहाँ से पहले क्या निकलेगा, एक समझो एसिटिक एसिड बनेगा, पहले समझ लो अच्छे से। फिर दूसरे वाले की बारी आएगी तो फिर ऐसे बनेगा एक और एसिटिक एसिड, फिर इसकी बारी आएगी तो ये भी बनेगा एसिटिक एसिड, फिर इसकी बारी आएगी तो एक और एसिटिक एसिड बनेगा, फिर इससे टूटेगा तो एक और एसिटिक एसिड इससे बनेगा। क्लियर हो गया? तो टोटल इसमें बाई प्रोडक्ट कितना बनेंगे, पांच मोल एसिटिक एसिड बनेंगे बच्चे। तो जरा देखो कैसे इसको जोड़ोगे हम, तो आओ जरा मेरे साथ साथ करते चलो। ये सी एच ओ हो जाएगा, ये वाला जो C O C S three है ये किससे जुड़ेगा, ओ से जुड़ेगा, जुड़ेगा ना। तो देखो इसको कैसे जोड़ोगे, ये हो जाएगा सी एच और ये बेटा ओ, और इसका कुछ ऐसे है तो ये ओ लिख लो और ये हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और ये हो जाएगा सी एच थ्री। देखो इसमें खासियत क्या है, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले चारों एक जैसे है ना, तो इसको मैं इन शॉर्ट क्या लिख सकता हूँ, इसका मैं लिख सकता हूँ फोर लिख सकता हूँ, तो कोई नाराज हो जाएगा क्या अगर मैं इसे चार लिख दूं तो? नहीं ना। अब देखो इसके बाद क्या आ जाएगा जी, सी एच टू आ जाएगा, फिर इसके बाद क्या है, ओ है, फिर इसके बाद क्या है जी, सी ओ है, और ये बेटा ये सी एच थ्री है। बोलो यहां तक समझ पाए? ठीक है। तो इसका देखो नाम आया glucose पेंटाएसिटेट। देखो इसमें कितने हैं, ये पांच जैसे हैं, चार ये हो गया, पांच ये हो गया, तो पेंटाएसिटेट हो गया। तो इस पूरा नाम कैसे लिखोगे, glucose पेंटाएसिटेट। क्या लिखोगे, glucose penta acetate, penta acetate बेटा लिखोगे। समझिए मेरी बात को, glucose पेंटा एसिटेट इसका नाम आएगा, glucose पेंटा एसिटेट। अब बाई प्रोडक्ट में क्या निकला है इसमें, बाई प्रोडक्ट बेटा निकला है H O C O C S three का कै मोल, पांच मोल। ठीक है, यहां तक समझ पाए। अब देखो इसमें तब पांच उधर निकला तो इसको कितना यूज करोगे, पांच मोल एसिटिक एनहाइड्राइड लिया जाएगा।
बुक्स में क्या देता है इसको, अगर किताब को फॉलो करोगे तो सी एच थ्री है, सी ओ है, ट्वाइस है, ओ लिखता है, क्योंकि ये C H three C O जो है कॉमन हो गया, ये वाला C O C H three क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। कितना हो गया, दो, ओ को बाहर फेंक दोगे, तो ऐसे रिएक्शन को फील नहीं ले पाओगे। तो रिएक्शन को कहना जब तक इसको फैलाओगे नहीं तब तक इसको आप जोड़ नहीं पाओगे कहां पर कौन पोर्शन बेटा इसमें अटैक कर रहा है। बोलो यहां तक क्लियर कर लिए? ओके, तो इसको पहले आप नोट कर लो यहाँ पर, एक सेकंड रुक जाओ, इतना क्लियर कर लिए। अब देखो इसमें एक रिएक्शन और बचा है, इसका पहले एविडेंस लिख लो। glucose पेंटाएसिटेट में इसका एक बेटा glucose पेंटाएसिटेट के बाद से हमें ये मालूम चला कि उसमें पांच OH ग्रुप तो मालूम चल गए कि पांचों OH ने उस पर रिएक्शन टेक प्लेस हुआ था। अब जो फाइनल डिसाइडिंग रिएक्शन है कि हमें उसमें कैसे पता चला कि एक डिग्री का अल्कोहल है, तो ये कंफर्मेटरी रिएक्शन है कि इसमें ये अल्कोहल को कंफर्म करेगा। ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एस ओ ए का मतलब है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बच्चे, क्लियर हो गया। तो अब जरा देखो ये सी एच ओ को भी तब्दील कर देगा सी ओ एच में, और ये तुम्हारे तो ऐसे रहेंगे, दो डिग्री अल्कोहल को डिस्टर्ब नहीं करता है, ये दो डिग्री के अल्कोहल के बच्चे डिस्टर्ब नहीं करेगा। इसका नाम लिखोगे सैकरिक एसिड, नाम क्या आएगा इसका, सैकरिक एसिड। तो देखो पहले तो हमें ये मालूम चल गया था कि ये वाला पोर्शन तो एल्डिहाइड वाला से भी आ गया था, ब्रोमीन वाटर किए तब पर भी कार्बोक्सिलिक हमें मालूम चल गया था, सही है ना यहाँ तक। लेकिन ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है कि वन डिग्री अल्कोहल को भी कहाँ ले जाएगा, कार्बोक्सिलिक में ले जाएगा। वन डिग्री अल्कोहल को कहाँ ले जाएगा, कार्बोक्सिलिक में लेके जाएगा। तो इस रिएक्शन से हमें कंफर्म होता है कि वन डिग्री का अल्कोहल भी मौजूद है बच्चे। तो अब इसमें एविडेंस लिख लो, कंक्लूजन लिखोगे, this reaction is suggest that, this reaction is suggest that one degree alcohol, one degree alcohol, this reaction is suggest that one degree alcohol is present in glucose molecule. This reaction is suggest that one degree at least कर सकते हो यहाँ पर, at least one degree alcohol, at least one degree alcohol present in glucose molecule. यानी बच्चे हमें इससे क्या कंक्लूजन निकला, इसमें एक डिग्री का अल्कोहल भी मौजूद है और जो बाकी चार बच गए दो डिग्री के अल्कोहल है। तो जरा इससे कंक्लूजन निकाल लो। अब कंक्लूजन क्या क्या निकला हमें अच्छे से, glucose have six carbon chain atom. पहला इसमें क्या कंक्लूजन निकला, glucose हैव, इसको ऐसे एक शॉर्ट में लिख सकते हो, glucose have six carbon chain atom. पहला क्या पता चला जी, सिक्स कार्बन चेन एटम मालूम चला। कौन रिएक्शन दिया, एच आई के साथ मालूम चला। फिर बेटा इसमें क्या मालूम चला, एक सी एच ओ मालूम चला। कौन कौन रिएक्शन दिए इसमें, ये रिएक्शन आपके पास पहला क्या था, एच सी एन हो गया। दूसरा बच्चे यहाँ पर क्या हो गया इसमें, क्लियर हो गया।
तो बेटा इसमें कंक्लूजन CHO के तीन रिएक्शन है, HCN है, ब्रोमीन वाटर है। ओके, तो अब इसमें देखो अगला क्या था, NH2OH था समझो, हाइड्रोक्सिल अमीन। अब देखो इसके अलावा देखो तुम्हारे पास दो रिएक्शन और आपने कंफर्म किया अल्कोहल कंफर्म करने के लिए। तो अल्कोहल का कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा है, एक आपके पास एनहाइड्राइड हुआ अच्छे से, इसको नोट कर लो, ये शॉर्ट रिवीजन हो गया। एसिटिक एनहाइड्राइड, एसिटिक एनहाइड्राइड बेटा, ओके। तो इससे क्या कंफर्म हुआ, पांच OH ग्रुप कंफर्म हुआ, ठीक है, फाइव OH ग्रुप कंफर्म हो गया। फिर इसके बाद देखो वन डिग्री का अल्कोहल किससे कंफर्म हुआ, वन डिग्री का अल्कोहल कंफर्म किया कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ, ओके, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ। बेटा ये आपके पास एक ओवरऑल कंक्लूजन हो गया, glucose have six carbon chain atom, CHO group हुआ, फिर इसके बाद से अल्कोहल में एसिटिक एनहाइड्राइड ने पांच OH को कंफर्म किया, फिर इसके बाद से वन डिग्री का अल्कोहल HNO3 के साथ कंफर्म हो गया। अब बेटा इसके बाद आप क्या सीखोगे, डीएल नोटेशन सीखोगे। एक अगला हेडिंग डाला जाए इसमें डीएल नोटेशन है। तो देखो डीएल नोटेशन को हम लोग यहीं पे शॉर्ट में निपटा देते हैं, तब तक पहले इसको आप नोट कर लो। तो बेटा इसमें नेक्स्ट टॉपिक है डीएल नोटेशन है, ओके। तो ये डीएल नोटेशन से स्पेशली भी आपके जो क्लासिफिकेशन से आगे सीखने को मिलेगा। जैसे हम लोगों ने अपने पहले वाले क्लास में पढ़ा था, पहले वाले लेक्चर में कि capital D alpha D glucose पढ़ा था, फिर बीटा डी फ्रुक्टोज पढ़ा था, तो ये डी कहाँ से वर्ड यूज किया गया है। बेटा इसमें जो डी वर्ड लिया गया ना, ये एक फॉर्मूला है जिसका नाम है ग्लिसरल्डिहाइड बेटा नाम है, ओके। इसका नाम क्या है, ग्लिसरल्डिहाइड। बच्चे इसका नाम क्या है जी, ग्लिसरल्डिहाइड नाम है। नाम क्या इसका है, ग्लिसरल्डिहाइड नाम है। अब ये देखो ग्लिसरल्डिहाइड क्या है कि खासियत, इसके ऊपर भी CHO है और नीचे क्या है जी, CH2OH है। तो अब ये एनालॉजी किस में मैच करता है, glucose में मैच करता है। बेटा ये CHO आ गया। अब देखो नीचे क्या है तुम्हारे पास, OH, तो डी वर्ड यूज करते हैं आखिरी वाले के ऊपर समझो, यानी नीचे या नीचे जाओ, नीचे से दूसरा कार्बन, नीचे से दूसरा कार्बन अगर OH राइट साइड में है, अगर OH राइट साइड में होगा तो क्या यूज करोगे, कैपिटल डी यूज करोगे। क्लियर हो गया। तो इसमें देखो ये तुम्हारा डी हो गया और ये पूरा क्या है, glucose है, तो क्या लिखोगे, डी glucose, पूरा इसको लिखोगे डी प्लस glucose, इसमें आगे क्या लगा दोगे, प्लस लगा दोगे। प्लस ये शो करता है कायरलिटी को बच्चे, क्या शो करता है जी, कायरलिटी को। तो क्या हो गया, D plus glucose, D plus glucose. अगर OH लेफ्ट साइड में आ जाएगा तो क्या लिखोगे, L plus glucose, क्योंकि ये जो glucose होते हैं, जितने भी नेचुरल glucose होते हैं, ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी शो करते हैं। क्या शो करते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। इसका नाम क्या आएगा, L plus glucose.
Okay, L plus glucose हो गया, क्लियर हो गया। अब ऐसे ही क्या है ना कि बच्चे आप फ्रुक्टोज का भी बना सकते हो, किसका बना सकते हो, फ्रुक्टोज का भी बना सकते हो। तो ये डी प्लस glucose हो गया और ये क्या हो गया, एल प्लस glucose हो गया। तो जितने भी नेचुरल glucose होते हैं ये सारे के सारे डेक्स्ट्रो शो करते हैं और फ्रुक्टोज जो होते हैं वो सारे के सारे माइनस शो करते हैं। ओके, तो बेटा अगला लिखोगे, ये आपके पास देखो इसमें एक खासियत और भी लिख लो अच्छे से, ये open structure of glucose है जी। क्या लिखोगे इसको, open structure of glucose molecule, open structure of glucose molecule. क्या लिखोगे इसको, open structure of glucose molecule लिखोगे। यहां तक क्लियर हो गया, open structure of glucose molecule. Okay, तब तक आप इसका नोट कर ले पहले अच्छे से।